अस्सलाम वालेकुम कैसे हो आप सभी? आज मैं आपके साथ Bread की एक ऐसी रेसिपी शेयर करूंगी जो बहुत ही मज़ेदार और टेस्टी बनकर तैयार होती है। इसके लिए मैंने सबसे पहले एक पैन में आधा लीटर दूध ले लिया है। इसको हम हल्की आंच पर बॉईल होने के लिए रख देंगे। जब तक दूध हमारा बॉईल हो रहा है, हम इसकी दूसरी तैयारी कर लेते हैं। तो मैंने यहाँ पर तीन से चार चम्मच मलाई ली है। इसको हम पहले अच्छे से मैश कर लेंगे, इसको बिल्कुल लम्स फ्री कर लेंगे ताकि इसको बनाने में कोई भी दिक्कत ना हो। तो देखिए यहाँ पर दूध हल्का हल्का सा बॉईल हो गया है। हम यहाँ पर इसके अकॉर्डिंग चीनी इसमें डाल देंगे। तो देखिए मैंने यहाँ पर इसमें चीनी डाल दी है, इतनी दूध और बॉईल हो जाएगा। अब हम और तैयारी कर लेते हैं। तो मैंने यहाँ पर एक कटोरी ले ली है और इसमें मैं तीन चम्मच कस्टर्ड पाउडर ले लूँगी। कस्टर्ड इसमें मेन इंग्रेडिएंट है, इसको आप बिल्कुल भी स्किप ना करें। इसके बिना हम इस रेसिपी को बनाने की सोच भी नहीं सकते। तो मैंने यहाँ पर तीन चम्मच कस्टर्ड पाउडर ले लिया है और तीन बड़े चम्मच मैं इसमें दूध ऐड कर दूँगी और इसको अच्छे से मिक्स कर लूँगी। इसको हमें तब तक मिक्स करना है जब तक कि इसका एक पेस्ट बनकर तैयार ना हो जाए। तो देखिए मुझे थोड़ा सा ये गाढ़ा लग रहा था तो मैंने इसमें थोड़ा सा दूध और ऐड कर दिया है। तो यहाँ पर देखिए मैंने इसका एक पेस्ट बनाकर तैयार कर लिया है और ये रेसिपी बच्चों को बहुत पसंद आती है। आप इस रेसिपी को एक बार बच्चों को बनाकर खिलाएंगे तो उन्हें बहुत पसंद आएगी।
मायरा यहीं है बेटा।
तो फिर ये जो हमने पेस्ट बनाया है इसको हम थोड़ा-थोड़ा कर कर गर्म दूध में डालेंगे और इसको अच्छे से मिक्स करते चले जाएंगे जब तक कि ये जो हमने पेस्ट बनाया है वो दूध में अच्छे से मिक्स ना हो जाए, क्योंकि जैसे जैसे हम इसको डालेंगे वैसे वैसे ही ये थोड़ा सा थिक होता चला जाएगा।
ओ मायरा।
गैस की फ्लेम को हमें लो रखना है। तो चलिए हम इसकी आगे की तैयारी कर लेते हैं। तो मैंने यहाँ पर चार से पाँच Bread लिए हैं और इसके साइड के एजेस को कट कर लिया है। तो इसको कट करना बहुत ज़रूरी है, इसके बिना आप इस रेसिपी को नहीं बना सकते। मैंने देखिए चारों तरफ से इसके चारों एजेस को कट कर लिया है। अब मैं दो Bread और लूँगी और उसको भी कट कर लूँगी। तो ये देखिए यहाँ पर जो हमने मलाई को अच्छे से, तो यहाँ पर जो हमने मलाई ली थी जिसको हमने लम्स फ्री किया था उसमें मैं तीन चम्मच शुगर ऐड कर दूँगी। ये घर की चीनी है, इसको मैंने पीस लिया था, इसका मिक्सी में पाउडर बना लिया था। तो मैं यहाँ टेस्ट के अकॉर्डिंग इसमें तीन से ढाई चम्मच चीनी ऐड कर लूँगी। इसको अच्छे से मिक्स कर लूँगी। बिल्कुल हमें इसको क्रीमी फॉर्म में लेकर आना है। तो मैंने यहाँ पर इसको बिल्कुल क्रीमी फॉर्म में ले आई हूँ। तो अब हम यहाँ पर जो हमने Bread कट किए हैं उनको बेलन से हम इसको अच्छे से बेल लेंगे, इसको पतला कर लेंगे। आप देख सकते हैं मैंने इसको अच्छे से दबाकर बिल्कुल पतला कर लिया है।
Bread के ऊपर हम मलाई और चीनी का जो हमने पेस्ट बनाकर तैयार किया था, अब उसको हम अच्छे से लगा देंगे और Bread को हम हल्के हाथों से रोल करके रख लेंगे। तो ये देखिए, मैं यहाँ पर Bread को हल्के हाथों से रोल कर रही हूँ, ज़्यादा टाइटली हमें इसको रोल नहीं करना है। ये रेसिपी इतनी टेस्टी बनती है कि अगर आपने बच्चों को एक बार बनाकर खिला दी तो बच्चे आपके और इस रेसिपी के फ़ैन हो जाएंगे। वीडियो अगर आपने यहाँ तक देखी है तो प्लीज़ वीडियो को एक लाइक ज़रूर कर दें। चैनल पर नए आए हैं तो सब्सक्राइब करके जाइएगा, साथ ही बेल आइकन क्लिक करें जिससे कि मेरी हर वीडियोस की नोटिफिकेशन आप तक जल्द पहुँच जाए। तो देखिए, मैंने यहाँ पर सारे रोल बनाकर तैयार कर लिए हैं और बस इसी के साथ हमारी रेसिपी तैयार होने वाली है। यहाँ पर मैंने सारे रोल्स को एक प्लेट में लगा दिया है और जो कस्टर्ड वाला दूध बनाया था वो हम इसके ऊपर डाल देंगे। अच्छे से इसको डिप कर देंगे ताकि इसमें जो दूध है वो अच्छे से एब्जॉर्ब हो जाए। तो ये देखिए, मैंने यहाँ पर तो यहाँ पर मैंने सारा दूध रोल्स पर अच्छे से डाल दिया है और हमने एक चॉकलेट ली थी, उसको मेल्ट करके एक कॉर्न बना लिया है। इस पर आप कैसा भी अपने मनपसंद का डिज़ाइन बना सकते हैं ताकि ये देखने में और भी टेस्टी लगे। तो मिलते हैं नेक्स्ट रेसिपी में। अगर आपको मेरी वीडियो या रेसिपी अच्छी लगती है तो प्लीज़ मुझे कमेंट में ज़रूर बताइए कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी। अल्लाह हाफिज़।